नमस्कार, राशि चक्र में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं प्रवीण मिश्र। आइए जानते हैं आज का दिन आपका कैसा बीतेगा। सबसे पहले बात आज के पंचांग की। 3 जून 2024 दिन सोमवार, ज्येष्ठ मास चल रहा है, कृष्ण पक्ष है, द्वादशी तिथि है, अश्विनी नक्षत्र है, चंद्रमा मेष राशि में गोचर कर रहे हैं, भगवान सूर्य वृष राशि में विराजमान हैं। आज अभिजीत मुहूर्त का समय होगा सुबह ग्यारह बजकर बावन मिनट से दोपहर बारह बजकर सैंतालीस मिनट तक। राहु काल का समय होगा सुबह सात बजकर सात मिनट से सुबह आठ बजकर इक्यावन मिनट तक। दिशा शूल है पूर्व दिशा। चलिए शुरू करते हैं आपका राशिफल। सबसे पहले बात मेष राशि की। मेष राशि वालों को भाग्य का साथ मिलेगा, लोगों से मतभेद दूर होंगे। प्रॉपर्टी के मामले में फैसला जल्दबाजी में ना करें। परिवार की सलाह से डिसीजन लेना होगा। सेहत पर ध्यान देना होगा। व्यापार में लाभ का योग बन रहा है। जरूरी टिप, जल्दबाजी से बचें। शुभ रंग सफेद। उपाय, किसी गरीब को फल का दान करें। वृष राशि, आपका सम्मान और बढ़ेगा। धन लाभ का योग है। यात्रा के योग भी आपके लिए बन रहे हैं। रुका हुआ पैसा प्राप्त होगा। शिक्षा के क्षेत्र में सफलता मिलेगी। व्यापार में लाभ का योग है। जरूरी टिप, कम बोलें। शुभ रंग भूरा। उपाय, बच्चों को कॉपी पेन दान करें। मिथुन राशि, आपका पराक्रम बढ़ेगा। अचानक खर्चों में बढ़ोतरी होगी। जीवन साथी से सहयोग प्राप्त होगा। कोर्ट केस में सफलता मिलेगी। सेहत को लेकर सावधान रहना होगा। व्यापार से जुड़े फैसले सावधानी से करें। जरूरी टिप, क्रोध से बचें। शुभ रंग केसरिया। उपाय, किसी गरीब को आटे का दान करें। कर्क राशि, योजनाएं आपकी सफल होंगी। पूरे उत्साह से काम करेंगे। कहीं से शुभ समाचार प्राप्त होगा। मित्रों की मदद से काम बनेंगे। क्रोध से बचना होगा। व्यापार में लाभ का योग बन रहा है। जरूरी टिप, ईगो से बचें। शुभ रंग सफेद। उपाय, किसी गरीब को दूध का दान करें। सिंह राशि, परिवार की सलाह से काम करें। आपके खर्चे बढ़ेंगे। सेहत के मामले में ध्यान देना होगा। संतान को लेकर चिंता रहेगी। हर काम सावधानी से करें। व्यापार में ज़्यादा निवेश ना करें। ज़रूरी टिप, अहंकार से बचें। शुभ रंग गुलाबी। उपाय, गौ माता को रोटी खिलाएं।
कन्या राशि, धन लाभ का योग है। योजना बनाकर काम को आगे बढ़ाएंगे। मन की परेशानियां दूर होंगी। रिश्ते मजबूत होंगे। शिक्षा के क्षेत्र में सफलता मिलेगी। व्यापार में तेजी आएगी। जरूरी टिप, क्रोध से बचें। शुभ रंग बादामी। उपाय, छात्रों को कॉपी पेन दान करें। अब वक्त है आपके सवाल का। हमें सवाल मिला है सुनील कुमार गर्ग का। इनकी डेट ऑफ बर्थ है 14 अक्टूबर उन्नीस सौ बानवे। जन्म का समय सुबह आठ बजकर दस मिनट। जन्म स्थान दिल्ली का है। इनका सवाल ये है कि ये मेटल का बिजनेस करते हैं, क्या मेटल का बिजनेस इन्हें करना चाहिए? देखिए सुनील कुमार जी, जो आपने बर्थ डिटेल बताई है उस आधार पर आपकी कुंडली तैयार है। आपकी तुला लग्न की कुंडली है और मेष राशि है। आपका जन्म भरणी नक्षत्र के चतुर्थ चरण में हुआ है। इस समय आपकी राहु की महादशा चल रही है जो अक्टूबर 2018 से शुरू हुई है और अक्टूबर 2036 तक चलेगी और उसमें शनि की अंतर्दशा नवंबर 2023 से सितंबर 2026 तक चलेगी। आपकी कुंडली के हिसाब से आप मेटल का काम कर रहे हैं। मेटल के काम में जितनी आपको सफलता मिलनी है उससे कहीं ज़्यादा सफलता मिलेगी अगर आप जो है डेयरी प्रोडक्ट का काम करेंगे, लिक्विड आइटम का काम करेंगे, तो उसमें आपको ज़्यादा सफलता मिलेगी। और इसका जो समय शुरू होता है, जो आप लिक्विड आइटम का काम कर सकते हैं, वो शुरू होगा सितंबर 2026 से। अभी जो आप मेटल का काम कर रहे हैं इसको करते रहिए और जो डेयरी प्रोडक्ट का हमने आपको बताया उस पर रिसर्च करिए और 2026 से आप शुरू करेंगे, बहुत तेज़ी से उस फील्ड में ग्रो करेंगे। उपाय क्या करें जिससे अभी जो काम आप कर रहे हैं वो अच्छा चले। आपके भाग्य का स्वामी बुध है। बुध का रत्न पन्ना, सवा ग्यारह रत्ती का पन्ना बुधवार के दिन सबसे छोटी उंगली में सोने की अंगूठी में धारण कर लें और हर शनिवार के दिन गरीबों को कुछ खाने की चीज़ें दान करते रहें और शनिवार के दिन नियमित रूप से हनुमान मंदिर जाएं, वहाँ हनुमान चालीसा बैठ करके अवश्य पढ़ें। ये उपाय करिए, हनुमान जी के आशीर्वाद से आप जो अभी काम कर रहे हैं वो भी ठीक चलेगा। तो आपके मन में सवाल हो तो आप कमेंट बॉक्स में अपनी बर्थ डिटेल और सवाल लिखें, वहाँ से हम उठाएंगे और आगे आने वाले कार्यक्रम में शामिल करेंगे। तुला राशि, प्रॉपर्टी से संबंधित लाभ होगा, परिवार में सुख बढ़ेगा, लोगों से विवाद हो सकता है, सावधान रहें। छात्रों को परीक्षा में सफलता मिलेगी, सेहत के मामले में सावधान रहना होगा, व्यापार में लाभ का योग बन रहा है। जरूरी टिप, विनम्रता से बातचीत करें। शुभ रंग सिल्वर कलर। उपाय, किसी गरीब को फल दान करें।
वृश्चिक राशि, अधूरे काम पूरे होंगे। मित्रों की सहायता से काम बनेगा। रिश्तेदारों से संबंध सुधरेंगे। पैसों से जुड़ा फैसला सोच समझकर करना होगा। अपनी सेहत का ख्याल रखना होगा। व्यापार से जुड़े काम बनेंगे। जरूरी टिप, कम बोलें। शुभ रंग मरून। उपाय, किसी गरीब को चावल का दान करें। धनु राशि, धन की स्थिति बेहतर होगी। कहीं दूर से अच्छी खबर मिलेगी। ऑफिस में सहयोगियों से मदद प्राप्त होगी। संतान की सेहत को लेकर चिंता रहेगी। यात्रा से लाभ का योग है। जो लोग बिजनेस करते हैं, हर काम सावधानी से करें। जरूरी टिप, अहंकार से बचें। शुभ रंग केसरिया। उपाय, कन्याओं को भोजन दान करें। मकर राशि, आगे बढ़कर काम करने का दिन है। भाग्य का साथ मिलेगा। धन प्राप्ति के रास्ते बनेंगे। पुरानी योजनाओं पर फिर से काम शुरू होगा। अपनी सोच को पॉजिटिव रखकर फैसला करना होगा। व्यापार में लाभ के लिए प्रयास तेज करना होगा। जरूरी टिप, नेगेटिविटी से बचें। शुभ रंग हल्का नीला। उपाय, गौ माता को रोटी खिलाएं। कुंभ राशि, नेतृत्व क्षमता आपकी और बढ़ेगी। कार्यक्षेत्र में ध्यान देना होगा। मन की टेंशन दूर होगी। नई नौकरी का ऑफर मिलेगा। परिवार के सहयोग से काम बनेंगे। व्यापार में लाभ का योग है। जरूरी टिप, क्रोध से बचें। शुभ रंग सफेद। उपाय, किसी गरीब को भोजन दान करें। मीन राशि, भाग्य का साथ मिलेगा। आपका आत्मविश्वास बढ़ेगा। करियर में उन्नति के अवसर प्राप्त होंगे। वाहन सावधानी से चलाएं। सेहत पर ध्यान देना होगा। व्यापार में निवेश से फायदा होगा। जरूरी टिप, ईगो से बचें। शुभ रंग पीला। उपाय, गौ माता को रोटी खिलाएं। राशि चक्र में आज बस इतना ही। कल फिर होगी आपसे मुलाकात। जिन लोगों का जन्मदिन है उन्हें जन्मदिन की बहुत बहुत शुभकामनाएं। आपका आने वाला समय शुभ हो। नमस्कार।
Astro Tak ऐप पर आपको मिलेगा भविष्य से जुड़े हर सवाल का जवाब। डाउनलोड कीजिए Astro Tak ऐप और चुटकी में जुड़िए इंडिया के बेस्ट एस्ट्रोलॉजर से।